दोस्तो भारत में भोजन के साथ सलाद के रूप में कच्छा प्याज खाना बहुती आम है, लगबग हर एक घर में कच्छा प्याज खाये जाते हैं सलाद के रूप में, ऐसे तो सलाद खाने की बहुत सरे हेल्थ बेनिफिट से, लेकिन इस वीडियो पर मैं आप लोगों को ब बारत में कच्चे प्याज का सेवन अक्सर सलाद के रूप में भोजन के साथ निम्बू के साथ किया जाता है। प्याज में नियूटिरंस भर पूर मात्रा में पाया जाता है। प्याज में एक बहुत्य इंपौर्टेंट पाया जाता है जो कि है कॉरुसिटिन एक तरह कि फ्लावनोईट से जो कि इम्मुनिटी को बढ़ाने में मद्द करता है। इम्म्यूनिटी को बराने के लिए बहुती हेलप पूल होता है कोरसितिन। इसके अलबा प्याज में विटामिन C, B विटामिन्स, पॉटसियम और सौडियम की मात्रा अधिक होती है। पॉटसियम बलट पेसर को कम करता है जो कि आपको हाई बीपी से निजात दिलाने में मदद करता है। दोस्तों अगर आप रोजाना भोजन के साथ सलाद के रूप में कच्चा प्याज खाते हैं तो इससे आपकी सरीर को परियापत मात्रा में विटामिन C मिलता है। विटामिन C जो कि हमारी सरीर के लिए बहुती जरूरी है। यानि सरीर में रोगों से लड़ने की समता बरता है। इसके इलाबा प्याज में एंटी ऑक्सिदेंट और एंटी इंफलमेटरी गुन भी पाये जाते है। दोस्तों कच्चा प्याज हार्ट हैल्थ के लिए बोती फायदमंद होता है। कच्चा प्याज का सेवन करने से सरीर में मोजूद खराब कॉलेस्टरॉल कम होता है जो कि ये हार्ट के लिए बोती फायदमंद होता है। दोस्तो मैं आपको बता दू कि सरीर में मौझूद इसी खराब कॉलेस्टरोल की वज़े से ही दिल की बिमारिया होता है और कच्चा प्याज खाने से ए बैड कॉलेस्टरोल कम होता है जो कि दिल को सुष्ट रखने में मदद करता है। दोस्तो इसके लबार रोजाना कच्चा प्याज खाने से बलड सर्क्यूलेशन भी इंप्रूव होता है तो दोस्तो रोजाना कच्चा प्याज खाने के इतने सारे फायदे हैं लेकिन प्याज खाने से पहले आपको कुछ बातों का भी ध्यान रखना चाहिए जैसे कि प्याज पर मैंने आप लोगों को कच्चे प्याज खाने की फायदे के बारे में बता दिया है अगर इस वीडियो आपको फायदा मन लगे तो वीडियो को लाइक और सेयर जरूर करे और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद आज का ये वीडियो एहीं तक फिर मिलेंगे अगले वीडियो में तब तक के लिए बाबाई टैक केर